वंदे मातरम। नमस्कार प्यारे साथियों, बहुत बहुत स्वागत है आप सबका, हार्दिक अभिनंदन है प्यारे साथियों आपके अपने YouTube channel competition guru में और competition guru एप्लीकेशन में। तो प्यारे साथियों, आपको ऑडियो वीडियो क्लियर है? एक बार सभी स्टूडेंट जल्दी से बता दें। और आज हम लोग, आप सब जानते हैं कि आज से हमारा एक फ्री बैच स्टार्ट हुआ है जिसका नाम है ब्रह्मास्त्र बैच दोस्तों। और ये आपका रीजनिंग का क्लास है, जो है रीजनिंग हम पढ़ाएंगे इसमें। और रीजनिंग में हमारा जो आज का टॉपिक है वो है सादृश्यता परीक्षण यानी कि एनालॉगी टेस्ट। और ये आज आपकी पहली क्लास है दोस्तों। इसके अलावा दूसरी, तीसरी, चौथी आपको डेली मिलती रहेंगी। और इस क्लास का जो टाइम है डेली नौ बजे है प्यारे दोस्तों। इसके अलावा अगर मैं आपसे कहूं कि और क्लासेस का शेड्यूल या टाइमिंग क्या है, तो आपकी सात बजे क्लास होगी मैथ्स की डेली, ठीक है। सात बजे डेली आपकी मैथ्स की होगी, ठीक है, डेली मैथ्स की होगी। इसके अलावा जब घड़ी में बजेंगे आठ तो हमारी हिंदी की क्लास होगी, ठीक, हिंदी की क्लास होगी। इसके अलावा जैसे ही आपका समय होगा नौ बजे का तो आपकी क्लास होगी रीजनिंग की। और अभी घड़ी में आप देख रहे हैं कि नौ बज रहे हैं और हम क्लास स्टार्ट कर रहे हैं रीजनिंग की। इसके अलावा बाकी की चर्चा बाद में कभी करेंगे। फिलहाल आप लोग शुरू करते हैं आज की कार्यवाही को। और आज की कार्यवाही में हम लोग चैप्टर स्टार्ट करेंगे हमारा एनालॉगी। एनालॉगी तो एनालॉगी का मतलब होता है सादृश्य, सादृश्य। और सादृश्य में हमें अच्छे से पता होना चाहिए दोस्तों कि हमसे क्या-क्या चीजें पूछी जा सकती हैं। तो या तो कुछ देश और उनकी राजधानियां हमसे पूछी जा सकती हैं, ठीक है, देश या राजधानियां, या हमें राज्य उनकी राजधानियां पूछी जा सकती हैं, ठीक है, राज्य उनकी राजधानियां पूछी जा सकती हैं। तो अगर मैं आपसे बात करूं किसकी, देश और राज्यों के बारे, देश और आ, मैं बात करता हूं देश और मुद्रा के बारे में। किसके बारे में? देश और मुद्रा के बारे में, देश और मुद्रा के बारे में। एक सेकंड, देश और मुद्रा, कौन से देश की कौन सी मुद्रा है आपको ध्यान रखना है। जो इंपॉर्टेंट है इंपॉर्टेंट है, जो बार-बार पूछे जाते हैं मैं वो आपको लिखवा देता हूं, बाकी के आप खुद करना। अभी क्वेश्चंस लगाए हुए हैं उसके माध्यम से। जैसे आप लोग अच्छे से जानते हैं कि मैं अगर बात करूं दोस्तों आपसे, आ, सबसे पहले यूएसए से लेता हूं मैं। यूएसए, यूएसए की राजधानी क्या है, सॉरी मुद्रा क्या है? तो आप लोग कहेंगे सर डॉलर। क्या है? डॉलर है, ठीक है। क्या है इसकी? डॉलर है। इसके अलावा मैंने यहाँ पर लिखे हुए हैं इंपॉर्टेंट कंट्रीज और उनकी मुद्राएं। हम्म, ये रहे। चलो, जैसे अर्जेंटीना की क्या है बताओ? अर्जेंटीना की जो मुद्रा है वो क्या है अर्जेंटीना की, ये इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा, इसके अलावा चीन की मुद्रा आपको बतानी है, चीन की मुद्रा क्या है। इसके अलावा आपको इराक की मुद्रा बतानी है, इराक की मुद्रा क्या है, ठीक है। इराक के ब-, अ, बाद आपको कुवैत की मुद्रा बनानी, बतानी है, कुवैत की मुद्रा क्या है, ठीक है। इसके अलावा चलेंगे आगे फिर बाद में। बताओ अर्जेंटीना की क्या है? अर्जेंटीना, तो अर्जेंटीना की जो है दोस्तों वो क्या है? पैसो। क्या है? पैसो। आप लोग ध्यान रखेंगे पैसो है। इसके अलावा चीन की क्या है भाई? युआन। क्या है? युआन है। इसके अलावा मैं बात करूं आपसे इराक की, तो इराक की क्या है? दिनार। दिनार क्या है? दिनार है। इसके अलावा मैं आपसे कहूं भैया, मैंने पूछा आपसे बताओ कुवैत की क्या है? कुवैत की, तो कुवैत की भी कुवैती दिनार है, ठीक है, कुवैत की भी कुवैती दिनार है। ओके, ध्यान रखेंगे आप लोग। इसके अलावा, इसके अलावा आपका आ गया थाईलैंड। थाईलैंड, तो थाईलैंड की मुद्रा तो सभी जान, अ, सभी लोग जानते होंगे, क्या है? बहत, ठीक है, भात भी बोल देते हैं इसको, बहत। इसके अलावा बांग्लादेश की सबको पता होगा, बांग्लादेश की क्या है? तो बांग्लादेश की जो है वो क्या है? टका या टाका। इसके अलावा मैं कहूं आपसे भाई यूके की क्या है? यूके यूनाइटेड किंगडम की, उत्तराखंड की मत समझना, यूके, यूके की क्या है? पाउंड, पाउंड, ठीक है। बाकी के आपके बहुत से हैं, आप ध्यान रखेंगे, ये इंपॉर्टेंट है, इनको ध्यान रखना आप लोग, ये इंपॉर्टेंट है, इनको ध्यान रखना। ओके, चलें आगे। हाँ, युआन चीन की है, बिल्कुल है। और बताओ मुझे, चलो एक दो और पूछ लेता हूं मैं आपसे। मुझे बताओ तुर्की की क्या है? तुर्की की मुद्रा बताओ क्या है तुर्की की? ये काफी बार एग्जाम में आई हुई है तुर्की की। बताओ तुर्की की मुद्रा क्या है? तुर्की की मुद्रा है दोस्तों, ध्यान रखेंगे, लीरा। सारी साडी जिंदगी फटे पुराने नोटा वर्गी होगी हुए, ठीक है। एक गाना है, सुनना उसको, लीरा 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 गाने का नाम तो नहीं है, गाने का नाम तो कुछ और है। चलो ये क्लियर हुआ मेरे दोस्त। इसके अलावा आपको ध्यान रखने हैं देश और राजधानियां। देश और राजधानियां, क्या? देश और राजधानियां।
देश राजधानियां। तो सबसे पहले बताओ देश, जैसे मैंने आपसे कहा अर्जेंटीना, क्या आ, या फिर आप <clears throat> अर्जेंटीना छोड़ो, सबसे शुरुआत से करो। ऑस्ट्रेलिया की राजधानी बताओ, ऑस्ट्रेलिया की राजधानी क्या होगी? ऑस्ट्रेलिया के अलावा ऑस्ट्रिया की राजधानी क्या होगी? ऑस्ट्रिया के अलावा बांग्लादेश की राजधानी क्या है? बांग्लादेश के अलावा आपकी भूटान की राजधानी क्या है? इनकी राजधानी बताओ, फिर आगे बढ़ेंगे। बताओ। राम राम मनीष, राम राम भाई, राम राम। देखो तो कैन कैनबरा राजधानी है इसकी, कैनबरा। और ऑस्ट्रिया की जो राजधानी है वो क्या है? वियना। बांग्लादेश की राजधानी आप सब जानती हैं क्या है? ढाका। भूटान की राजधानी सबको पता है, थिम्पू। चलो और देखो, और जैसे मैंने कहा आपसे आ, ईरान, ईरान की राजधानी, इराक की राजधानी क्या है? इराक, इराक की राजधानी बताओ क्या है? इराक के अलावा अलावा इसकी श्रीलंका की बताओ क्या है? कम से कम देश के पड़ोसी जो देश है ना उनकी तो पता होनी चाहिए तुम्हें। तो अगर मैं इराक की कहूंगा तो इराक की क्या होगी? बगदाद। बगदादी से याद रखना, बगदादी बड़ा आतंकवादी आदमी था, बगदाद। और इसके अलावा आपकी जो है किसकी रही? श्रीलंका की। तो श्रीलंका की सबको याद है, श्रीलंका की सबको याद है, या तो कोलंबा है, कोलंबो करके है, कोलंबो, या श्री जयवर्धने करके है, कोलंबो या श्री जयवर्धने, ये ध्यान रखना है आपको। और अपने देश की, अपने देश की जो स्टेट्स हैं उनकी राजधानी भी आपको याद रखनी है। हाँ, थिम्पू भूटान की है। अपने देश की भी आपको याद रखनी है दोस्तों। अब मैं अपने देश की राज्यों के नाम लिख रहा हूं, जैसे अरुणाचल प्रदेश, अरुणाचल प्रदेश। तो जल्दी से बताओ अरुणाचल प्रदेश की राजधानी क्या है। इसके अलावा आपका है आ, आ, एक और आंध्र प्रदेश। आंध्र प्रदेश की राजधानी क्या है बताओ। तो आंध्र प्रदेश की तो है अमरावती। हिंदी में लिख दें क्या?
चलो, आंध्र प्रदेश की राजधानी क्या है? अमरावती। इसके अलावा आपका अरुणाचल प्रदेश, अरुणाचल प्रदेश की राजधानी क्या है बच्चे? अरुणाचल प्रदेश की है ईटानगर, ईटानगर। इसके बाद असम, तो असम की राजधानी क्या है? दिसपुर, दिसपुर। ये सब तो याद होनी चाहिए, तो अपने देश की है। बिहार की राजधानी क्या है? तो बिहार की राजधानी पटना है। इसके अलावा छत्तीसगढ़ की राजधानी, छत्तीसगढ़ की राजधानी क्या है? तो छत्तीसगढ़ की राजधानी नया रायपुर, ओके रायपुर। चलो, इसके अलावा आपका गोवा, गोवा की राजधानी क्या है? पणजी। इसके अलावा आपका गुजरात, गुजरात की राजधानी क्या है? तो आपका आंसर होगा गांधीनगर, गांधीनगर। इसके अलावा हरियाणा की राजधानी, तो हरियाणा की जो राजधानी होगी वो क्या होगी भैया? हरियाणा की राजधानी होगी चंडीगढ़, चंडीगढ़। इसके अलावा आपकी हिमाचल प्रदेश, हिमाचल प्रदेश की राजधानी क्या है भाई? हिमाचल प्रदेश की राजधानी शिमला। टोटल कितने राज्य हैं ये भी पता है तुम्हें? अब लिखो, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छह, सात, आठ, नौ। हिमाचल प्रदेश के अलावा आपका झारखंड, और झारखंड की राजधानी क्या है? रांची। इसके अलावा कर्नाटक, कर्नाटका या कर्नाटक, कर्नाटक की राजधानी क्या है भाई? बेंगलुरु, बेंगलुरु। इसके अलावा आपकी केरल या केरला, केरल की राजधानी क्या है? तिरुवनंतपुरम।
तिरुवनंतपुरम। चलो और आगे चलें। इसके अलावा अब आता है केरल के बाद मध्य प्रदेश। सबको नोट कर लेना, इंपॉर्टेंट है। मध्य प्रदेश, तो मध्य प्रदेश की राजधानी क्या है? मध्य प्रदेश की राजधानी है भोपाल, भोपाल। इसके अलावा मध्य प्रदेश के बाद महाराष्ट्र, और महाराष्ट्र की राजधानी तो सब जानते ही होंगे। महाराष्ट्र की राजधानी क्या है? अरे मुंबई, मुंबई। इसके अलावा मणिपुर की राजधानी, मणिपुर की राजधानी क्या है? मणिपुर की राजधानी इम्फाल, इम्फाल। दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, मणिपुर हो गया। सोलहवां मेघालय, मेघालय की राजधानी क्या है? शिलोंग। मेघालय के बाद मिजोरम, और मिजोरम की राजधानी क्या है? और मिजोरम की आइजॉल, आइजॉल। इसके अलावा नागालैंड, तो मैं नाम भी आधों को पता नहीं होंगे कितने राज्य हैं। नागालैंड, और नागालैंड की राजधानी क्या है? कोहिमा, कोहिमा। ज्यादा ऊपर चला गया, कोहिमा। अठारह के बाद <clears throat> Nagaland आ गया। इसके बाद उन्नीसवां ले लो उड़ीसा, और उड़ीसा की राजधानी क्या है? भुवनेश्वर, भुवनेश्वर। ये हो गई। इतना नोट करो फटाक से। उन्नीस राज्य हो चुके हैं अभी तक, उन्नीस राज्य हो चुके हैं। फटाक से कमेंट करते रहो, इससे आपको याद रहेगा, लर्न रहेंगी ये चीजें। इसके अलावा नागालैंड हो गया, नागालैंड के बाद आपका उड़ीसा हो गया। चलो उड़ीसा से आगे चलते हैं। उड़ीसा के बाद, अरे भैया रुक जा, उड़ीसा, उड़ीसा के बाद आपका है पंजाब। पंजाब की राजधानी बताओ कितने हो गए? उन्नीस, उन्नीस के बाद बीस। पंजाब की राजधानी बताओ। पंजाब की और हरियाणा की राजधानी एक ही है, क्या है? चंडीगढ़। इसके अलावा राजस्थान इक्कीसवां, राजस्थान की राजधानी सबको पता है, जयपुर है। इसके अलावा बचा आपका सिक्किम, क्या है? सिक्किम। और सिक्किम की राजधानी क्या है भाई? सिक्किम की राजधानी क्या है? सिक्किम की राजधानी है आपकी क्या है? गंगटोक, गंगटोक, ओके। इसके अलावा तेईसवां आपका हो गया तमिलनाडु, तमिलनाडु। तमिलनाडु की राजधानी क्या है? चेन्नई, चेन्नई। इसके अलावा आपका है भाई तेलंगाना, और तेलंगाना की जो राजधानी है वो क्या है? तेलंगाना की राजधानी हैदराबाद। उसके बाद त्रिपुरा, और त्रिपुरा की राजधानी क्या है? अगरतला। इसके अलावा 26 उत्तर प्रदेश, और उत्तर प्रदेश की राजधानी क्या है? लखनऊ। इसके अलावा उत्तराखंड, उत्तराखंड, और उत्तराखंड की राजधानी क्या है? देहरादून, देहरादून। एक और राजधानी होती, होती है इसकी, क्या है? गेर सैन, ये समर में होती है, ठीक। इसके अलावा आपका लास्टवां जो राज्य रहेगा वो रहेगा वेस्ट बंगाल, ठीक है, या पश्चिम बंगाल, पश्चिम बंगाल। और पश्चिम बंगाल की राजधानी क्या है? कलकत्ता या कोलकाता, ये राजधानी है आपकी, ठीक है। आप लोग ध्यान रखेंगे, ये आपके राज्यों की राजधानी है। तो टोटल आज के समय में आप हमारे जो राज्य हैं उनकी संख्या कितनी है? <clears throat> हमारे 28 राज्य हैं, उनकी राजधानी ये है सब, ठीक है। आप लोग ध्यान रखेंगे इन राजधानियों को। और ये प्रत्येक स्टूडेंट को आपके एग्जाम में आए या ना आए इससे मैटर नहीं है, आपको सबको याद होनी चाहिए, ठीक है। चलो किसी दिन मैं क्लास लगाऊंगा मैप के माध्यम से, किसी दिन क्लास लगाऊंगा मैप के माध्यम से। एक जगह है, आपने नाम सुना होगा, अंडमान निकोबार, अंडमान निकोबार। तो अंडमान निकोबार जो है भाई ये क्या है? केंद्र शासित प्रदेश है, केंद्र शासित प्रदेश, यानी केंद्र शासित प्रदेश का मतलब होता है जिन पर केंद्र का शासन होता है। तो एक तो हमारा हो गया सबसे पहले अंडमान निकोबार। इसकी राजधानी क्या है अंडमान निकोबार की? तो इसकी राजधानी है पोर्ट ब्लेयर। क्या है? Port Blair, Port Blair. इसके अलावा दूसरा हमारा है चंडीगढ़। क्या है? चंडीगढ़। और चंडीगढ़ की जो राजधानी है वो क्या है? चंडीगढ़। चंडीगढ़ की राजधानी चंडीगढ़। इसके अलावा दादर और नगर हवेली या दमनदीप, दादर या नगर हवेली है ना, इसी का दूसरा नाम क्या कह देते हैं हम? दमनदीप, दमन द्वीप। इसकी राजधानी क्या है दमनदीप की? तो इसकी राजधानी है दमन। इसके अलावा आगे चलें तो हमारा आता है दिल्ली, और दिल्ली की राजधानी क्या है? नई दिल्ली। क्या है? नई दिल्ली। इसके अलावा और आगे बढ़े तो दिल्ली के बाद हमारा एक, दो, तीन, चार, पांच, पांचवा रहेगा हमारा लक्षद्वीप, लक्षद्वीप। और लक्षद्वीप की जो राजधानी है वो क्या है? कवरत्ती, कवरत्ती। इसके अलावा हमारा है पुदुचेरी, छठा पुदुचेरी या पांडुचेरी भी कहते हैं पहले इसको, पौंडीचेरी, पुदुचेरी। तो पुदुचेरी, पंदुचेरी, पांडुचेरी कुछ भी कह लो। इसकी क्या है? पौंडीचेरी है, पुदुचेरी है इसकी। और उसके बाद है हमारा सातवां जम्मू एंड कश्मीर, इसकी क्या है? श्रीनगर। ये समर में होती है श्रीनगर, और विंटर में क्या होती है? जम्मू। कब होती है? विंटर में। इसके अलावा लास्ट हमारा बचा एक और लद्दाख, आठवां लद्दाख। और लद्दाख की क्या है? तो लेह। <clears throat> क्या है? लेह। आप लोग ध्यान रखेंगे इस चीज को, इसको आप लोग ध्यान रखेंगे।
बेरोजगार भाई पीछे देख लिया एक बार, लिख तो लें पूरा। आप ये नोट कर, करने की जरूरत नहीं है आपको, पीडीएफ मिल जाएगी इसकी। हाँ, उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ है। अब कुछ प्रश्नों के आंसर आपको करने भाई, कुछ प्रश्न मैंने लगाए हैं। अच्छा, कुछ यूनिट्स और उनके मात्रक भी लिख लेना, और बचा कुछ छोटा मोटा चीजें क्लियर हो जाएंगी। चलो पहला क्वेश्चन देखो आज का। पहला क्वेश्चन है कि रेल यात्री से संबंधित है तो हवाई जहाज किससे संबंधित है? बताओ जल्दी से बताओ <clears throat> किससे संबंधित है? सर बाइक से गिरकर आपको प्रणाम करता हूं। बेटे बाइक से गिर के प्रणाम करने लायक रहोगे नहीं, पिछवाड़ा तोड़ लोगे अपना और फिर प्रणाम नहीं करोगे, फिर हमें आना पड़ेगा तुम्हें प्रणाम करने के लिए। टाइम नौ बजे, डेली नौ बजे। बिल्कुल दे रहे हो भाई, बेरोजगार भाई बिल्कुल दे रहे हो। सर अट्ठाईसवां स्टेट कौन सा है? अरे लिखवा तो दिए। देखो तो यहां पर इसका करेक्ट आंसर होगा वैमानिक। जो लोग ट्रेन से यात्रा करते हैं उनको पैसेंजर यानी कि यात्री कहते हैं, लेकिन जो विमान से यात्रा करते हैं, हवाई जहाज से यात्रा करते हैं, उनको एरोनॉट कहते हैं। क्या कहते हैं? एरोनॉट। तो इसका आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर आपका होगा ए ऑप्शन। चलिए नेक्स्ट, इसके अलावा नेक्स्ट क्वेश्चन को देखेंगे तो हमारा जो क्वेश्चन है वो कह रहा है आपसे कि कॉलेज का प्रधान से संबंधित है तो संग्रहालय का संबंध किससे होगा? संग्रहालय, संग्रहालय यानी म्यूजियम, यानी कॉलेज का जो हेड होता है वो डीन होता है जो कि उसकी देखरेख करता है। उसके अलावा अगर मैं देखूं कि संग्रहालय यानी म्यूजियम की देखरेख कौन करता है तो आपको आंसर बताना है इसका, फटाफट बताइएगा। बिल्कुल ऑप्शन नंबर ए संग्रह अध्यक्ष इसका करेक्ट आंसर होगा, संग्रह अध्यक्ष, ठीक है, क्यूरेटर इसका करेक्ट आंसर होगा। भारत अगर नई दिल्ली से संबंधित है तो पाकिस्तान किससे संबंधित होगा? अभी अभी बताया है, देश और उनकी राजधानी आपको रटी हुई होनी चाहिए। तो दोस्तों आप लोग जानते हैं कि अगर भारत की बात करूं तो भारत की राजधानी नई दिल्ली है। उसी के हिसाब से अगर मैं कहूं आपसे कि पाकिस्तान की राजधानी क्या है तो पाकिस्तान की जो राजधानी है वो क्या है? इस्लामाबाद इसकी राजधानी है, इस्लामाबाद। तो ऑप्शन नंबर इसका क्या है? डी ऑप्शन करेक्ट है। नहीं, लाहौर नहीं है, रावलपिंडी भी नहीं है। हाथी अंबारी से संबंधित है तो घोड़ा किससे संबंधित है? अंबारी क्या होता है भैया? हौदा, यानी कि जब घोड़ा हाथी जो रहता है ना, हाथी, जैसे मान के चलो भाई कैसे बनेगा हाथी, आ, ये मान के चलिए भाई, है ना, कुछ इस प्रकार का हाथी बना दिया मैंने। ये हाथी है, इसके ऊपर अगर ये जो रखा रहता है ना जिस पे बैठ के घूमते हैं हम, ये मान के चलो ये मैं बैठा हुआ हूं, तो ये इसको, इसको बोलेंगे हौदा। क्या बोलेंगे? हौदा, यानी कि अंबारी, ठीक है। और इसी को अगर घोड़े पे देखें, जो घोड़े के ऊपर होता है, ये घोड़े के ऊपर वाले को क्या कहते हैं? तो उसको कहते हैं लादना, सैडल। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर है। डी नहीं है, कुबड़ा नहीं कहते उसको, कुबड़ा नहीं होगा। कुबड़ा तो I think उसका होता है ऊंट का, और उसको भी कुबड़ा नहीं बोलते हैं। सर नया बैच है, जी जी नया ही बैच है, फ्री बैच है ये बिल्कुल। तो आपसे कह रहा है कि पेंट्री स्टोर से संबंधित, यानी कि भंडार संग्रह से संबंधित है, ठीक है जी। तो आप बताओ बर्तन मांजने की जगह किससे संबंधित है, बताओ। स्टोर, पेंट्री, स्टोर एक पेंट्री से संबंधित है। बताओ दीपू भाई, जल्दी से बताओ इसका आंसर। हाँ जी बताओ। क्वेश्चन नंबर पांच, देखो संग्रह यानी कि पेंट्री स्टोर का हिस्सा है, और बर्तन मांजने की जगह किससे है? वॉश वाली जगह से है, जो धोते हैं, धोना, बर्तन धोना, वॉश। ऑप्शन नंबर डी है इसका आंसर। नेक्स्ट, आगे आपका प्रश्न आपसे कह रहा है कि बढ़ई अगर आरा चलाना जानता है तो दर्जी का संबंधित किससे है? यानी बढ़ई का आरा चलाना है, यानी कि आरा चलाना तो गलत लिख दिया है, यानी कि शो, यानी कि आरा है, केवल आरा। तो भाई आपसे पूछा गया है बताओ दर्जी यानी टेलर का संबंध किससे होगा? तो यहां पर आपके सामने है नाप, सिलाई, कपड़ा या सुई, किससे होगा? भाई बढ़ई का जो औजार होता है वो होता है आरा, और यहां पर दर्जी का जो औजार होता है वो क्या होता है? सुई। तो निडल इसका करेक्ट आंसर होगा, option number D, option number D. Very good, बहुत बढ़िया। नेक्स्ट प्यारा सा प्रश्न देखिएगा दोस्तों, आपसे कह रहा है इलेक्शन मैनिफेस्टो से संबंधित है, मीटिंग किससे संबंधित है? जल्दी बताओ। Meeting, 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 meeting. बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, गुड जॉब, गुड जॉब। इसी प्रकार से करते रहोगे तो जल्दी सफल होने के चांसेस हैं दोस्तों। बहुत बढ़िया। प्रश्न नंबर छह का, ये प्रश्न नंबर सॉरी सात का जो करेक्ट आंसर होगा वो क्या होगा? वो होगा option number B, agenda. Agenda, agenda होता क्या है भाई? मैनिफेस्टो क्या होता है भाई? इलेक्शन जब जीतकर कोई व्यक्ति आएगा या इलेक्शन की कार्यसूची बनाएगा, उसको जो कहेंगे ना हम, उसको क्या कहेंगे? मैनिफेस्टो। उसमें क्या-क्या काम करने हैं, किसानों को कितनी छूट देनी है, है ना, और किसानों को कितनी लूट करनी है, ये सब किस में लिखा हुआ होगा? आपका मैनिफेस्टो में लिखा होगा। लेकिन अगर कार्यसूची जो मीटिंग होती है कहीं भी कोचिंग सेंटर में या किसी कोचिंग सेंटर इसलिए कह रहे हैं क्योंकि टीचर हमारे साथ मीटिंग करते हैं तो वो हम तो कोचिंग में करते हैं, लेकिन अगर हम कंपनी की बात करते हैं तो कंपनी में मीटिंग जो होती है वो किसका, उसके बाद कार्यसूची जो बनती है उसको कहते हैं एजेंडा। एजेंडा पास हुआ है कि हमें ये बैच इतने रुपए का लॉन्च करना है, ये फ्री बैच चलाना है। जीवाणु रोधक संबंध जीवाणु से है, यानी कि एंटीसेप्टिक जर्म से है, यानी कि अगर आपको जीवाणु से बचना है तो एंटीसेप्टिक का इस्तेमाल करेंगे। और एंटीडॉट्स का क्या मतलब होता है? विनाशक। विनाशक किससे संबंधित है? संक्रमण, एलर्जी, घाव या जहर। बहुत सिंपल सा प्रश्न है, बहुत सिंपल सा। तो आप जानते हैं विषनाश, विषनाशक यानी कि एंटीडॉट्स, तो वो किसका है भाई? रोकथाम कौन करेगा उसकी? ये किसकी विषनाशक जो है किसकी रोकथाम करेगा? तो आप कहेंगे प्यारे दोस्तों पॉइजन, यानी कि आपका जहर आंसर होगा, आंसर नंबर होगा जहर। Option next, question number next, bird fly snake क्या करता है? यानी अगर चिड़िया उड़ती है तो सांप क्या करता है भैया? चिड़िया उड़ती है तो सांप क्या करता है? दीपू भाई साहब आप इस क्लास को कर लीजिए, उसके लिए भी अलग कोशिश करेंगे बैच लाने की मेरे भाई। अब जल्दी से शेयर कर दो सेशन को, सेशन आपके सामने लाइव चल रहा है और डेली लाइव चलेगा। दोस्तों चिड़िया जो है वो उड़ती है तो सांप क्या करते हैं? सांप क्या करते हैं भैया? सांप करते हैं रेंगने का काम, क्रैवल करते हैं, रेंगते हैं। क्या करते हैं भैया? रेंगते हैं। क्लियर हुआ? नेक्स्ट अगला क्वेश्चन मेरे दोस्त आपसे कह रहा है शेर हिरण से संबंधित है, शेर हिरण से संबंधित है तो नेवला किससे संबंधित है बताओ? मंगूस किससे संबंधित है? हिरण, सॉरी कह रहा है कि क्या है, नेवला किससे संबंधित है? क्वेश्चन नंबर है टेन, दसवां क्वेश्चन है, दसवें का आंसर बताओ भाई। आप जानते हैं कि शेर शिकार करता है किसका? हिरण का। और नेवला शिकार किसका करता है? स्नेक का, सांप का। किसका करता है? सांप का शिकार करता है। ठीक है, चलो बहुत बढ़िया। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन देखेंगे तो पतंगा किससे संबंधित है? कीट से। तो चूहा किससे संबंधित है मेरे भाई? जल्दी से बताओ। यानी पतंगा जो होता है वो कीट की प्रजाति का ही होता है, चूहा किसकी प्रजाति का है? ये प्रजाति आपको बतानी है इसके अंदर, फटाक से बताइए जल्दी से, स्पीड से। क्वेश्चन नंबर इलेवन आपकी स्क्रीन पर है, जल्दी से बताओ भाई। इसका आंसर होगा रोडेंट, यानी चूहे से संबंधित है दोस्तों। ओके नेक्स्ट आगे क्वेश्चन देखिए, पौधा पेड़ से संबंधित है तो लक, आ, लड़की किससे संबंधित है? लड़की, लड़की, इसका आंसर करो। क्वेश्चन नंबर बारह, बारह बताओ जल्दी से। बारह का साक्षी, पन्नालाल, आर्यन, मैं आपके प्रश्न के आंसर का वेट कर रहा हूं। देव ने ए आंसर दिया है, यानी कि पत्नी। अरे गलत जवाब है आपका, पत्नी। चलो सीजीपीएससी में रीजनिंग काम आएगा, बिल्कुल काम आएगा बेरोजगार भाई, पढ़ लो, बिल्कुल काम आएगा। आप ये सोच करके पढ़ो कि आपके हर एक एग्जाम में ये काम आएगा, ठीक है। तो बस देखते जाओ। पौधा बड़े होकर के पेड़ बनता है, लड़की बड़े होकर के क्या बनती है? औरत, वुमेन्स, ठीक है। चलो <clears throat> आगे देखते हैं अगला प्रश्न दोस्तों। घड़ी समय बताती है तो तापमापी क्या बताता है? थर्मोमीटर क्या बताता है? टेम्परेचर यानी कि ताप बताता है। ऑप्शन नंबर क्या है इसका? डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। देखने के साथ टिक कर दिया करो, देखने के साथ टिक कर दिया करो। अगला प्यारा सा प्रश्न है, मुस्लिम मस्जिद में जाते हैं, मस्जिद में जाते हैं तो सिख कहाँ जाते हैं भैया? स्वर्ण मंदिर, मदीना, आग मंदिर या गुरुद्वारा? गुरुद्वारा। ऑप्शन नंबर इसका करेक्ट क्या होगा भाई मेरे? ऑप्शन नंबर डी, गुरुद्वारे में जाते हैं भाई साहब, ठीक है, गुरुद्वारे में जाते हैं, गुरुद्वारा। आगे आपके सामने है पंजा मारना बिल्ली, तो बिल्ली क्या मारती है? पंजा मारती है। खुर कौन मारता है? खुर। तो खुर तो मारेगा जिसके खुर होंगे, और खुर होते किसके हैं? घोड़े के, शेर के, मेमना के, हाथी के। तो किसके होते हैं भाई? घोड़े के खुर होते हैं। किसके खुर होते हैं जी? घोड़े के खुर होते हैं। नेक्स्ट आगे क्वेश्चन देखिए मेरे भाई, आपसे कह रहा है कि यात्री यात्रा करते हैं, नाविक क्या करते हैं? नाविक यानी कि आपसे कह रहा है कि ट्रेवलर जर्नी करते हैं तो सेलर क्या करते हैं? पानी, जहाज, समुद्री यात्रा या क्रू, क्या होगा इसका? क्वेश्चन नंबर 16 का आंसर आपको बताना है। तो बिल्कुल सही जवाब है आपका, वो समुद्री यात्रा करते हैं नाविक जो होते हैं। नाविक कहते हैं जो नाव चलाने वाला होता है, और नाव चलाने वाला यात्रा किसकी करेगा? समुद्र की यात्रा करेगा, डेफिनेटली करेगा। सिंपल सा आंसर है इसका। ओके, नेक्स्ट अगला प्रश्न देखिएगा भाई मेरे, कह रहा है कि आंख आंखों की दोष, यानी कि आप जानते हैं कि आंख में होता है मायोपिया। मायोपिया एक बीमारी होती है जो आंखों से संबंधित है, लेकिन टीथ यानी कि दांत से संबंधित बीमारी का नाम आपको बताना है। पायोरिया या आपसे कह रहा है मोतियाबिंद यानी कि कैटरैक्ट, कैटरैक्ट या फिर आ, ट्रैकोमा या फिर आपका है खाज खुजली यानी कि इची, आ, इसको बोलते हैं ईचिंग जो होती है, ठीक है। बताओ फिर इसका आंसर क्या होगा भाई मेरे। आ, आंख की बीमारी है भाई, आंखों के दोष है यानी कि मायोपिया। दांतों का दोष क्या है? तो आप कहेंगे सर यह है आपका पायरिया। पायरिया जब दांतों में लगता है, जब कॉलगेट करेंगे आप सुबह सुबह तो आपके दांतों से खून आना स्टार्ट हो जाएगा, ब्लड आएगा हल्का हल्का, और आप कितना भी मुंह साफ कर लें, दांतों को कितना भी क्लीन कर लें, फिर भी आपके मुंह से बदबू आती रहेगी। तो ये पायरिया एक बीमारी है, जैसे आंखों में मोतियाबिंद हो जाता है या फिर आंखों में मायोपिया हो जाता है। आगे देखिएगा भाई, ट्रैक्टर ट्रेलर से संबंधित है, ट्रैक्टर ट्रेलर से संबंधित है, घोड़ा किससे संबंधित है बताओ? घोड़ा। तो भाई ट्रैक्टर के पीछे जो ट्रेलर होता है ना, ट्रॉली बोलते हैं उसको हम देसी भाषा में। जैसे मान के चलिए ये एक हमने ट्रैक्टर बनाया है ना, और ये ट्रैक्टर बना करके यहाँ से आ, ये हमने जैसे ट्रैक्टर बना दिया, और यहाँ से ये ट्रैक्टर बना करके भैया इसके पीछे जो लगी रहती है ना उसको बोलते हैं ट्रॉली। ये इस तरीके से होती है। तो ये जो होगी आपकी ट्रॉली होगी पीछे, ठीक है। लेकिन अगर आपके घोड़े के पीछे जो होती है ना वो इस तरीके से होती है, ये वाली चीज तो आपने देखी होगी, ये ऐसे करके होती है, इसमें घोड़ा रहता है या पहिए लगे होंगे, तो इसको बोलते हैं बुग्गी देसी भाषा में। क्या बोलते हैं? बुग्गी। लेकिन अंग्रेजी भाषा में देखेंगे उसको तो क्या बोलते हैं? उसको बोलते हैं क्या? बुग्गी, कार्ट, ठीक है। क्या बोलते हैं? कार्ट। करेक्ट है भाई। चलो बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत सुंदर, बहुत सुंदर, जोरदार। डेली क्लास को ज्वाइन करो, एकदम ओरिएंटेड एग्जाम्स में आने वाले ही क्वेश्चन है यहाँ पे सारे के सारे। आपसे कह रहा है पर्च साफ पानी से संबंधित है, तो नमकीन पानी से क्या संबंधित है? नमकीन पानी से बताओ, जल्दी से बताओ, बताओ जल्दी जल्दी बताओ, जल्दी बताओ। पर्च जो है ना, पर्च ध्यान रखेंगे, एक मछली होती है जो कि साफ पानी में रहती है। हम देखते हैं वो साफ पानी जो घर पे लेके आते हैं, जो मछलियां चलती रहती हैं। सर जी हम गांव वाले हैं, हम समझ जाते हैं। बिल्कुल सारे ही गांव वाले हो आप, शहर वाले बहुत कम हैं हमारे साथ जुड़े हुए। तो पर्च जो होती है वो मछली होती है, साफ पानी में रहती है। नमकीन पानी में जो रहती है उसको बोलते हैं कॉड मछली, कॉड की मछली की प्रजाति है ये, ठीक है। बेरोजगार भाई एक ही बार कमेंट करो, अच्छा नहीं लग रहा यार, इस तरीके से कमेंट कर रहे हो तो ये अच्छा नहीं लग रहा। एक बार कमेंट करो, मैं देख रहा हूं सबकी कमेंट। आपसे कह रहा है ऑर्थोनोलॉजी पक्षी से संबंधित है, तो एंथ्रोपोलॉजी किससे संबंधित है बताओ भैया। ये अध्ययन इसमें किया जाता है किसका? पक्षियों का, ऑर्थोनोलॉजी में। और एंथ्रोपोलॉजी में किसका अध्ययन किया जाता है? आपको जवाब देना है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी का, फटाक से आंसर दो, जल्दी से बताओ इसका आंसर क्या है। रीना आंसर दे रही है सी, शिवम आंसर सी दे रहे हैं, उत्कर्ष ने आंसर सी दिया है, तनुज ने आंसर सी दिया है, तो फिर हम भी इसका आंसर सही देंगे। मैनकाइंड, मनुष्य का अध्ययन एंथ्रोपोलॉजी में किया जाता है। ऑप्शन नंबर सी इसका सही जवाब हो जाएगा मेरे भाई, करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे देखिए, आगे कह रहा है आपसे कि माँ बच्चा से संबंधित है, तो बादल किससे संबंधित है? बादल किससे संबंधित है? आपकी क्लास जो है हम सैटरडे और संडे, क्योंकि आज तो संडे है, आज से स्टार्टिंग करनी थी हमको, तो इस वजह से किया, लेकिन हम सैटरडे और संडे आपकी जो क्लास है वो हिंदी की जगह पर स्टैटिक जी के लगाया करेंगे, जिससे मेन इंपॉर्टेंट जैसे आपके क्वेश्चन हैं, जैसे आ, कुछ ऐसे स्थल हैं जो बड़े फेमस हैं उनके नाम, ठीक है, या फिर आपकी जो मुद्राएं हैं फेमस देशों की जो मुद्राएं हैं उनकी एक वीडियो आपको दे देंगे, यानी स्टैटिक जी के कुल मिलाकर के, जो आपके एग्जाम में काफी हेल्प करेंगे। तो यहां पर देखो मां बच्चे से संबंधित है, तो बादल किससे संबंधित है? बादल। तो आप कहेंगे सर बादल जो है, यानी कि <clears throat> माँ से बच्चा होता है, बादल से क्या होती है, वर्षा होती है, यानी कि ऑप्शन नंबर हम लोग चलेंगे बी के साथ। बी ऑप्शन हमारा करेक्ट आंसर होगा 21 नंबर क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट अगला प्रश्न देखिएगा दोस्तों, आपसे कह रहा है आदर करना प्रार्थना, आदर करना प्रार्थना से संबंधित है, तो प्रशंसा करना किससे संबंधित है, बताओ जल्दी से। क्वेश्चन नंबर है आपके सामने 22 नंबर का, इसका आंसर आपको करना है। <clears throat> बिल्कुल पर्यायवाची है, बिल्कुल सही कह रहे हैं। 22 नंबर का आंसर क्या है, 22 नंबर का आंसर क्या है, 22 नंबर का दोस्तों ऑप्शन नंबर ए होगा, गुणगान करना, गुणगान करना, ग्लोरीफाई, ठीक है। प्रशंसा करना मतलब इसका ही जो पर्यायवाची है, समानार्थी है, वो क्या है दोस्तों, गुणवान या गुणगान करना और आदर करना या प्रार्थना करना, बात एक ही है, ठीक है। चलो हम अपने माँ बाप का आदर करते हैं, उनकी प्रार्थना करते हैं, ऐसे कह सकते हैं ना। और हम लोग क्या कहते हैं, हम लोग कहते हैं कि जी हम हम आप आप अच्छा पढ़ाते हो, हम आपकी प्रशंसा करते हैं, यानी कहने का मतलब है हम आपका गुणगान करते हैं। और हम लोगों को बुलाते हैं कि विवेक सर बहुत अच्छा पढ़ाते हैं, आओ यहाँ पे, ठीक है, इस प्रकार से करना। तो नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है, ऊष्मा संवहन से संबंधित है, यानी आपकी हीट जो है वो कन्वेक्शन के द्वारा होती है, तो स्पेस किससे संबंधित है, स्पेस बताइए जल्दी से, वैक्यूम, जल्दी से बताओ भाई, इसका करेक्ट आंसर बताओ जल्दी से। 23 नंबर का क्या होगा, 23 नंबर का बताओ। खाली जगह पे क्या होता है, खाली जगह पे, ये जैसे कोई खाली जगह है उसमें क्या होगा, तरंग तो होंगी, रेडिएशन तो होगी, विकिरण तो होगा, तो ऑप्शन नंबर क्या होगा इसका, डी आंसर होगा, ठीक है, डी ऑप्शन इसका सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट मेरे भाई अगला क्वेश्चन देखोगे, विकास मृत्यु से संबंधित है, बढ़ना किससे संबंधित है, बढ़ना, यानी विकास मतलब ग्रोथ, ग्रोथ का अपोजिट क्या है, डेथ। कोई बढ़ रहा है, कोई विकास कर रहा है, कोई मर रहा है, ठीक है, अपोजिट है दोनों। तो उसी प्रकार से बढ़ना का क्या होगा, डिक्रीज, यानी कि इंक्रीज का क्या होगा, डिक्रीज। ऑप्शन नंबर क्या होगा इसका मेरे भाई, ऑप्शन नंबर होगा बी ऑप्शन। बताओ समझ में आ रहा है, क्वेश्चन नंबर 24 का आंसर क्या है, 24 का क्या है, 24 का आंसर क्या है, बढ़ना, ओके बिल्कुल सही बात है। चलें आगे, देखो नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है, ऑक्सीजन जलने से संबंधित है, यानी कि ऑक्सीजन जो है वो बर्न करती है और कार्बन डाइऑक्साइड क्या करती है, बताओ जल्दी से फटाफट, बताओ जल्दी जल्दी।
बिल्कुल भाई उत्कर्ष भाई, बिल्कुल क्लास देखो, कमेंट में क्या रखा है, जिस चीज में जो रखा ही नहीं है उसको छेड़ो ही मत भाई। हम जानते हैं कि ऑक्सीजन जलने के काम आती है, यानी कि जला देती है, ठीक है, इसकी प्रजाति कैसी जलने वाली, लेकिन कार्बन डाइऑक्साइड जो होती है वो क्या करती है, बुझाने का काम करती है, ठीक है, ये आपका करेक्ट आंसर है, ठीक। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है आपका गणित तर्क से संबंधित, यानी गणित में जो होता है वो लॉजिक होते हैं, तो साइंस में क्या होते हैं बताओ? तथ्य होते हैं यानी फैक्ट होते हैं, वैज्ञानिक साइंटिस्ट होते हैं, प्रयोग एक्सपेरिमेंट होते हैं, या लेबोरेटरी होती है। बताओ इसका करेक्ट आंसर कौन बताएंगे मेरे भाई? 26 का करेक्ट आंसर क्या होता है बताओ? 24 समझ नहीं आया, 24 समझ नहीं आया, अभी दोबारा से करवा देंगे, 24 समझ नहीं आया तो कोई दिक्कत नहीं है, दोबारा करवा देंगे 24 नंबर को। आप देखिए पहले इस प्रश्न का आंसर। यानी दोस्तों गणित जो है वो लॉजिक होते हैं गणित के अंदर, और विज्ञान के अंदर क्या होता है भैया? तथ्य होते हैं, फैक्ट होते हैं। क्या होता है? फैक्ट होते हैं। क्या होता है? फैक्ट होते हैं। ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट है। नेक्स्ट आगे देखिए, मातृ हत्या माता से संबंधित है, नर हत्या किससे संबंधित है? नर हत्या मानव, बच्चा, पिता, बंदर किससे संबंधित है? मातृ हत्या, मातृ मतलब, मातृ मतलब होता है माता की हत्या, ठीक है। और यहां पर कह रहा है कि नर हत्या, नर का मतलब क्या होता है? पुरुष, आदमी, इंसान, व्यक्ति, तो इसका करेक्ट आंसर ह्यूमंस, तो इसका करेक्ट आंसर क्या है? ऑप्शन नंबर ए। 27 के बाद 28 नंबर क्वेश्चन है, देखो जरा, कबूतर शांति का प्रतीक है, तो सफेद झंडा किसका प्रतीक है? बताओ फटाफट से, आप जल्दी से आंसर करें इसका। Shivanshu very good, Pannalal very good, बहुत बढ़िया, साक्षी तिवारी ओके। आ, <clears throat> मैं आप लोगों के लिए एक और चीज बिल्कुल फ्री लेकर के आ रहा हूं दोस्तों, आपकी compettion guru APP पर आप डाउनलोड कर लेना उसको, compettion guru ऐप पर एक हिंदी की कंप्लीट बुक, हिंदी की कंप्लीट बुक और एक रीजनिंग की बुक मैं कल यहां पर अपलोड करवा दूंगा एक सेक्शन में, वो बता दूंगा सेक्शन कहां मिलेगा आपको। हालांकि ये पीडीएफ के ऑप्शन में मिल जाएगा, आपका स्टडी मटेरियल करके है उस ऑप्शन में बिल्कुल फ्री मिल जाएगा competition guru ऐप पर। हिंदी की कंप्लीट बुक और रीजनिंग की कंप्लीट बुक आपको कल शाम तक ये मिल जाएंगी दोनों बुक। और हिंदी की बुक हो सकता है कि आज रात को ही आपकी डल जाए 12 बजे तक, उस पर काम चल रहा है, ठीक है। तो ऐप को डाउनलोड करके आप इन चीजों को ले सकते हैं वहां से। तो आपसे कह रहा है कि कबूतर शांति का प्रतीक है मेरे भाई, कबूतर शांति का प्रतीक है, तो सफेद झंडा किसका प्रतीक है? आत्मसमर्पण का, सरेंडर का जो प्रतीक है, ये सिंबल है। ओके चलो, हेलो भाई कैसे हैं?
नेक्स्ट अगला क्वेश्चन देखो, तेहरान की राजधानी, तेहरान जो है वो किसकी राजधानी? ईरान की। तो बीजिंग किसकी राजधानी है? सब जानते हैं, सब जानते हैं भाई। क्या है इसका आंसर? जल्दी से बताइए इसका आंसर क्या है। बहुत बढ़िया, बहुत सुंदर। तो आप लोग कहेंगे सर इसकी जो आंसर होगा वो होगा चीन। क्या होगा? चीन, यानी ऑप्शन नंबर आपका China, option number A correct answer होगा भाई, option number A correct answer हो जाएगा। इसके अलावा बहुत यानी पर्याप्त है, बहुत अधिक क्या होगा इसका आंसर? बहुत अधिक का क्या होगा? जल्दी से बताओ फटाफट। क्वेश्चन नंबर थर्टी का आंसर क्या है बताओ। तो यानी बहुत का मतलब होता है पर्याप्त है, हमारे पास बहुत पैसा है यानी कि पर्याप्त है, और हमारे पास बहुत अधिक पैसा है यानी कि बहुत अधिक है फिर तो। तो इसका आंसर क्या है? सरप्लस। आपने देखा होगा ना सरप्लस एग्रीकल्चर, यानी बहुत ज्यादा एग्रीकल्चर होता है वहां पे। तो इसका करेक्ट आंसर है, करेक्ट आंसर है इसका ऑप्शन नंबर बी। अच्छा, इसके अलावा हम लोग आपसे बात करते हैं दोस्तों क्लासेस की। तो अगर आप में से कोई भी रीजनिंग का या हिंदी का या कोई अदर एग्जाम का पेड बैच लेना चाहते हैं तो compettion Guru ऐप पे मिल जाएगा। हालांकि ये बैच आपका ब्रह्मास्त्र बिल्कुल फ्री है आपके यूट्यूब चैनल compettion Guru में। अब मैं आपको बात करता हूं भाई पीडीएफ की। तो पीडीएफ के लिए हमारे पास दो बुक हैं, एक बुक हमारे पास है हिंदी की और एक बुक है हमारे पास रीजनिंग की। और ये दोनों की दोनों बुक आप लोगों की बिल्कुल यूट्यूब के जो क्लासेस हैं इससे थोड़ी सी अलग होंगी, यानी आप प्रैक्टिस भी कर सकते हैं, थोड़ा सा पढ़ सकते हैं। तो ये आपको मिल जाएंगी एप्लीकेशन के स्टडी मटेरियल ऑप्शन में। स्टडी मटेरियल ऑप्शन है एक, और उस ऑप्शन में आपको मिल जाएंगी कल तक। तो आप सभी डाउनलोड कर लें ऐप को। वीडियो की डिस्क्रिप्शन में ऐप का लिंक मिल जाएगा, तो वहां से आप लोग देख सकते हैं। ठीक है जी, चलिए तो इसी के साथ आज की क्लास को यहीं तक रखते हैं मेरे भाई। बहुत अच्छा लगा मुझे जुड़ करके, बहुत बहुत धन्यवाद। कल से क्लास को एक घंटे रखेंगे, आज इतना ही रखते हैं, ठीक है, क्योंकि आज स्टार्टिंग है, पहला दिन है, संडे का दिन है, तो आज थोड़ा समय से सो जाएं तो ज़्यादा अच्छा रहेगा हमारे लिए भी और आप लोगों के लिए भी, क्योंकि हम लगातार फिर आपके अगले संडे तक लगातार बने रहेंगे और पूरी मेहनत के साथ, पूरी शिद्दत के साथ आपको पूरी कोशिश करेंगे पढ़ाने की। ठीक है, आ, बिल्कुल भाई, जाट भाई आप नए स्टूडेंट हैं तो आपका मोस्ट मोस्ट welcome है। इसके अलावा दोस्तों अगर आप लोग इसकी पीडीएफ लेना चाहते हैं क्लास नोट्स की, तो ये मेरा Teligram है, इस Teligram को ज्वाइन कर सकते हैं, या तो आप लोग ये मेरा पर्सनल Teligram है सीजी विवेक चौधरी, और हमारे ऑफिशियल Teligram compettion guru को भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। इन पर आपको और पीडीएफ बहुत सी मिल जाएंगी प्रैक्टिस के लिए। हालांकि ये हमारे जो है इस एप्लीकेशन का compettion Guru का ऑफिशियल Teligram है और ये मेरा खुद का Teligram है, तो आप जिसको चाहें उसको डाउनलोड कर, उसको ज्वाइन कर सकते हैं। और इसी से मेरी इंस्टाग्राम आईडी है, तो आप फॉलो भी कर सकते हैं इंस्टाग्राम पे। चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत अच्छा लगा मुझे आपके साथ जुड़ करके, और I think कि आप सबको भी क्लियर लगा हो, अच्छा लगा होगा। रवि भाई कह रहे हैं आर के झा की बुक कंप्लीट करवाएंगे, कंप्लीट करवा देंगे उसको, चिंता मत करो, एक एक दिन में एक एक चैप्टर करा करके टाइम निकाल करके कंप्लीट करवा देंगे, बहुत जल्दी कंप्लीट करवा देंगे, आप घबराए नहीं, बिल्कुल टेंशन ना करें उस बात की, ठीक है जी। धन्यवाद, नमस्कार, बाय बाय। क्लास का टाइम ये मैंने बता दिया था, एक बार फिर से बता देता हूं आपको। क्लास का जो समय है वो क्लास का समय कुछ इस प्रकार से है। शाम को अगर मैं बात करूं सात बजे की तो सेवन पी एम आपकी क्लास होगी दोस्त मैथ्स की। और इसके अलावा अगर मैं बात करूं आठ बजे तो आठ बजे आपकी क्लास होगी हिंदी की। इसके अलावा आपकी नौ बजे जो क्लास होगी वो होगी आपकी रीजनिंग की। ये डेली क्लासेस का शेड्यूल है, ठीक है। और जिस दिन कोई अवकाश होगा या कहीं जाएंगे आएंगे तो आपको मैसेज करके Teligram पे बता देंगे। Teligram ज्वाइन कर लेना, इन दोनों में से कोई भी Teligram ज्वाइन कर लेना, आप दोनों को चाहो दोनों को कर लेना, ठीक है जी। नमस्कार, धन्यवाद। और कोई रिलेटेड जानकारी लेनी हो तो ये नंबर है हमारी टीम का, इनसे संपर्क कर सकते हैं, ये आपको सारी जानकारी प्रोवाइड करवा देंगे। आप कॉल कर लें या व्हाट्सएप कर लें, ठीक है जी। बहुत बहुत शुक्रिया आपका। चलिए, ये एक तो बेरोजगार भाई अपना नाम बदलो, आप अच्छा सा नाम रखो, थोड़ा ठीक सा नाम रखोगे तो अच्छा होगा, ठीक है। कुसुम बिन, बाय, टेक केयर। चलो हाँ जी, थैंक यू वेरी मच, धन्यवाद, गुड नाइट।